Hello friends, welcome back to my channel nursing exams made simple. अगर आप nursing officer बनना चाहते हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमने अपना फाउंडेशन ऑफ nursing ऑलमोस्ट ख़त्म कर दिया है। अब हम शुरू करते हैं अपनी मेडिकल सर्जिकल nursing, जिसमें हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले Cardiovascular system से। हम्म, आई थिंक बहुतों का फेवरेट होगा, मेरा भी है। तो दोस्तों ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और ये थोड़ा बड़ा भी है, तो हम इस चैप्टर को पार्ट्स में डिवाइड करके करेंगे। तो हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो हमारा पार्ट वन है, जो कि है इंट्रोडक्शन है ब्लड और हार्ट से रिलेटेड टॉपिक्स पे। ठीक है, तो आइए शुरू करिए। तो आइए शुरू करते हैं। मैं हूँ मैं हूँ आपकी प्यारी दोस्त Chanchal Sharma, nursing officer VMMC और सफदरजंग हॉस्पिटल से। तो मैं शुरुआत कर रही हूँ ब्लड से। तो ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट कीजिए वॉल्यूम। ब्लड का वॉल्यूम कितना होता है? नॉर्मली फाइव टू सिक्स लीटर्स होता है, फीमेल्स में फोर पॉइंट फाइव से लेकर फाइव पॉइंट फाइव लीटर्स तक होता है। विस्कोसिटी की अगर बात करते हैं तो विस्कोसिटी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए जो टर्म इंपॉर्टेंट है वो है हिमेटोक्रिट। हिमेटोक्रिट क्या होता है? ये परसेंटेज ऑफ ब्लड वॉल्यूम है जो हमारा क्या बनाता है, आरबीसी बनाता है। मेल्स के अंदर कितना होता है? Forty five percent to fifty two percent होता है और फीमेल्स के अंदर thirty seven to forty eight percent होता है। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना। नेक्स्ट आता है हमारे पास हिमेटोपोइसिस। हिमेटोपोइसिस जो होता है ना, वो प्रोडक्शन है कि कैसे जो हमारे ब्लड प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि आरबीसी, हमारे जो ब्लड सेल्स हैं, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स हैं, उनका फॉर्मेशन कैसे होता है। ठीक है, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, उस पूरे प्रोसेस को हम हेमेटोपोइसिस बोलते हैं। ठीक है, तो आप समझ गए हेमेटोपोइसिस क्या है। तो लोकेशन क्या है, हेमेटोपोइसिस कहाँ पर होती है? रेड बोन मैरो में होती है, vertebra, sternum, ribs, iliac crest, clavicle, scapula and skull. ये भी स्टार मार्क कर लीजिए। इसमें आप शुरुआत कैसे होती है, हमारी बॉडी में क्या होता है, प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स होती हैं जो फर्स्टली डिफ्रेंशिएट कर जाती हैं माइलॉइड और लिम्फॉइड सेल के बीच में। ठीक है, ओके, तो हमारे पास हमारे पास सबसे पहले क्या होता है, प्लूरिपोटेंट सेल्स होती हैं हमारे पास। ठीक है, जो हमारी प्लूरिपोटेंट सेल हैं वो हमारे डिवाइड करती हैं दो चीज़ में, एक माइलॉइड में और एक हमारी लिम्फॉइड सेल्स में। ठीक है, ठीक है, तो किसमें डिवाइड करके, माइलॉइड में, लिम्फॉइड में। जो हमारा माइलॉइड सेल्स हैं वो हमारे डिवाइड करता है सबसे फर्स्ट हमारा एरिथ्रोसाइट्स में। ठीक है, जो हमारे क्या बन जाते हैं, आरबीसी। दूसरा हमारा जो डिवाइड करता है वो बनाते हैं प्लेटलेट्स, और थर्ड जो हमारा होता है उससे हमारे बनते हैं डब्ल्यूबीसी। कौन कौन से डब्ल्यूबीसी बनेंगे यहाँ पे, इसोनोफिल्स बनते हैं, बेसोफिल्स बनते हैं, न्यूट्रोफिल्स बनते हैं। इसके अलावा क्या बनता है, मोनोसाइट्स बनते हैं। ठीक है, मोनोसाइट्स और क्या बनता है, मास्ट सेल्स बनते हैं। ये चार्ट आप कॉपी कर लेना। ठीक है, हमारी जो लिम्फॉइड होता है, अब लिम्फॉइड सेल से हमारा क्या बनता है, बी सेल बनता है। दूसरा हमारा क्या बनता है, टी सेल बनता है। जो बी सेल हैं हमारे, वो हमारे क्या बनाते हैं, एंटीबॉडीज़ बनाते हैं, और दूसरा क्या बनाते हैं, प्लाज्मा सेल्स बनाते हैं।
ठीक है। और जो टी सेल है हमारे पास वो फर्दर डिवाइड होती हैं तीन में, टी हेल्पर सेल्स होती हैं, टी सप्रेसर सेल्स होती हैं और टी नेचुरल किलर सेल होती हैं, जो मैं अपने, मैंने आपको लास्ट इम्यूनिटी के अंदर पढ़ाया था। तो ये हमारा क्या होता है, हेमेटोपोइसिस का प्रोसेस है, ठीक है, गॉट it. Pluripotent cell जो है हमारी, जो मैंने बताया माइलॉइड और लिम्फॉइड में डिफ्रेंशिएट करती है। Then lymphoid है, it differentiate into the erythrocytes, platelets, neutrophils, monocyte, eosinophils, basophils and mast cells. Okay, lymphoid cells है वो डिफ्रेंशिएट करती है हमारी बी सेल में एंड टी लिम्फोसाइट्स में। Now move on to blood components. When we talk about the blood components, it has only two types, like first is, first it have is plasma and second is formed element. ठीक है, प्लाज्मा किससे बना होता है? हमारा वाटर से बना होता है। इट इज़ 90% प्लाज्मा जो है ना हमारा, वो मतलब जो ब्लड है उसमें 90% प्लाज्मा होता है, जिसके अंदर ऑन एन एवरेज 90% वाटर होता है, प्लस आयंस होते हैं कुछ। इसके अलावा कुछ प्रोटीन्स होते हैं। हमारी बॉडी में दो तरह के प्रोटीन्स होते हैं, एक होता है एल्बुमिन, दूसरा हमारे पास होता है ग्लोबुलिन। ठीक है, तो जो एल्बुमिन है वो हमारी बॉडी का ऑलमोस्ट 55% पार्ट बनाता है और जो ग्लोबुलिन है हमारा वो 45% पार्ट बनाता है। तो अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि मेजर प्लाज्मा प्रोटीन कौन सा है, तो इसको स्टार मार्क कर लीजिए। ये आपका स्टार मार्क का क्वेश्चन है कि मेजर प्लाज्मा प्रोटीन जो है हमारे पास वो हमारा एल्बुमिन होता है। अब बात करते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट्स की। फॉर्म्ड एलिमेंट हमारे पास तीन है, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स है। तो फर्स्ट शुरू करते हैं एरिथ्रोसाइट से। एरिथ्रोसाइट का शेप क्या होता है? ये पेलियाबिल बाइकनकेव डिस्क होती है इस तरीके से, बाइकनकेव वैसे विजिबल नहीं होगा, थ्री डी में आप देखोगे तो बाइकनकेव है। इसका जो साइज़ है वो कितना होता है, 7 माइक्रोमीटर। और जो नंबर है, जो इसका नंबर है वो होता है मेल्स में 4.5 टू 6.2 और फीमेल्स में 4.0 to 0 to 5.5 into ten की पावर 6। फॉर्मेशन क्या होता है? एरिथ्रोपोइसिस होता है। एरिथ्रोपोइसिस क्या है? एक प्रोसेस है जो लीवर और किडनीज हैं वो प्रोटीन्स सीक्रेट करती हैं, जो हेल्प करते हैं एरिथ्रोपोइटिन के रिलीज में, जो स्टिमुलेट करता है एरिथ्रोसाइट का production from the red bone marrow. ठीक है, आरबीसी का जो प्रिंस, आरबीसी का जो प्रिंसिपल कंपोनेंट है ना वो क्या है? हीमोग्लोबिन है। ठीक है, जो हीमोग्लोबिन है वो दो चीज़ों से बना होता है, एक तो होते हैं हमारे पास हीम पार्ट और दूसरा हमारे पास क्या होता है, ग्लोबिन पार्ट होता है। ग्लोबिन जो प्रोटीन है, ठीक है, हीम पार्ट जो है हमारा वो आयरन है, ठीक है, आयरन पार्ट है, और ग्लोबिन जो है हमारा वो प्रोटीन है। ये कैरी करता है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स। तो इसका जो काम है हमारी बॉडी में वो O2 को हमारे ऑर्गन्स तक पहुंचाना है और CO2 को वहाँ से निकाल के लंग्स तक पहुंचाना है। ये हमारा काम होता है ब्लड का, जो आरबीसी के थ्रू पूरा होता है। जो एरिथ्रोसाइट्स है ना, उसका जो लाइफ स्पान होता है वो 120 डेज़ का होता है। ये स्टार मार्क का क्वेश्चन, आप इसको मार्क कर लीजिए। ठीक है, पूछा जाता है कि लाइफ स्पान कितना होता है आरबीसी का, 120 डेज़ का होता है। इसमें ये भी पूछा जाता है कि एडल्ट्स में कितना होता है और फीटस में कितना होता है। तो एडल्ट्स में 120 डेज़ का होता है और फीटस में कितना होता है, 80 डेज़ का होता है। ठीक है, आप इसे नोट कर लेना अलग से।
आरबीसी जब लाइफ स्पैन खत्म हो जाता है तो डिटोरिएट कैसे होती है, वो अपने पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, that is haem part में और ग्लोबिन पार्ट में अलग अलग हो जाती है। जो हीम पार्ट है वो हमारा कन्वर्ट हो जाता है बिलीरुबिन में, जो एक्सक्रीट हो जाता है लीवर से as a product of bile, ठीक है। बाइल का प्रोडक्ट जो होता है उससे रिलीज होता है। और प्रोटीन है जो हमारी वापस ब्लड प्रोटीन में ऐड होकर फिर से हीमोग्लोबिन सिंथेसिस करने लग जाती है। अब बात करते हैं हम डब्ल्यूबीसी की। डब्ल्यूबीसी ल्यूकोसाइट्स टाइप कितने होते हैं? दो होते हैं, एग्रेनुलोसाइट और ग्रेनुलोसाइट्स, ठीक है। जो ग्रेनुलोसाइट्स क्या होते हैं, हाँ, अगर हम जो हमारे पास जो डब्ल्यूबीसी होता है ना, अगर हम उसे माइक्रोस्कोप में देखें तो जो उसका प्लाज्मा होता है उसके अंदर उसमें ग्रेनुल्स होते हैं छोटे छोटे से, ठीक है। इसीलिए जिन सेल्स में ये ग्रेनुल्स पाए जाते हैं उनको हम बोलते हैं ग्रेनुलोसाइट्स, और जिनमें ग्रेनुल्स नहीं होते हैं उनको हम बोलते हैं एग्रेनुलोसाइट्स। और जो ग्रेनुलोसाइट्स होते हैं ना, उसका एक और फंक्शन, एक और चीज़ होती है उसमें मॉर्फोलॉजी में अगर हम बात करें तो इसका जो जब हम विजिबल करेंगे तो जो न्यूक्लियस होता है ना वो पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर होता है, ठीक है। पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर कैसा होता है, अगर आप देखोगे तो कभी ये हॉर्सशू, हॉर्सशू टाइप का होता है, अलग अलग टाइप की जो जैसे ईसिनोफिल है, बेसोफिल है, न्यूट्रोफिल्स है, तो इनमें अलग अलग टाइप की होती है। किसी में हॉर्सशू शेप का न्यूक्लियस होता है, ठीक है, तो किसी सेल के अंदर इस तरह का न्यूक्लियस होता है, ये पॉलीमॉर्फिक न्यूक्लियस है, ठीक है। जो एग्रेनुलोसाइट्स होती है ना उनमें मोनोन्यूक्लियर होता है। मोनोसाइट्स हैं जो हमारी, अब जो ग्रेनुलोसाइट्स है उसके अंदर क्या आता है हमारा, न्यूट्रोफिल्स आता है, इसिनोफिल्स आता है और बेसोफिल्स आता है, ठीक है। और जो एग्रेनुलोसाइट्स है हमारे पास उनमें आते हैं हमारे मोनोसाइट्स, मोनोसाइट्स जो बाद में मैक्रोफेजेस बन जाते हैं और हमारे आते हैं lymphocytes. What is the function of WBC? First is phagocytosis. ये बैक्टीरिया को फैगोसाइट करते हैं। कौन कौन करते हैं, ये भी स्टार मार्क का क्वेश्चन है। न्यूट्रोफिल्स करते हैं और मैक्रोफेजेस करते हैं, ठीक है। जो एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनता है ना, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स, उसको फैगोसाइट कौन करता है, ईसिनोफिल्स करते हैं, ठीक है। एंटीबॉडी सिंथेसिस कौन करता है, बी लिम्फोसाइट करते हैं, जो क्या बनाती है, प्लाज्मा सेल्स बनाती है, जो सर्कुलेटरी एंटीबॉडीज बनाते हैं। डिस्ट्रक्शन ऑफ ट्रांसप्लांटेड टिश्यू कौन करता है, टी लिम्फोसाइट करता है, जो मैंने आपको हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शंस में बताया था। ये एक स्टार मार्क का क्वेश्चन है कि टी लिम्फोसाइट कहाँ पर बनते हैं और कहाँ पर मैच्योर होते हैं, तो ये लिम्फोइड टिश्यू में बनते हैं और ये मैच्योर होते हैं थाइमस में, ठीक है। इसको स्टार, स्टार मार्क कर लेना। ल्यूकोसाइट का लाइफ स्पैन कितना होता है, ये फ्यू आवर्स से लेकर फ्यू डेज का ही होता है, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ जो टी लिम्फोसाइट्स होते हैं ना हमारे पास, वो लाइफ लॉन्ग भी रहती हैं, इसीलिए लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। अब हम प्लेटलेट्स पे आते हैं। प्लेटलेट्स को क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स बोलते हैं। नंबर कितना होता है, 1.5 से लेकर 4.5 लाख होता है, ठीक है। फंक्शन क्या है इसका, ब्लड कोagulation में हेल्प करती हैं, एग्लूटिनेशन में, एडहेसिव में और एग्रेशन करके। ये एडहियर करती है एक दूसरे के साथ, दो डैमेज एरिया होता है सर्कुलेटरी सिस्टम में, उस पर क्लम्प बना लेती है, जिससे कि हमारा क्या होगा, ब्लड लॉस नहीं होता है। ब्लड ग्रुप्स की बात करते हैं। ब्लड ग्रुप्स हमारा कितने, चार तरह का होता है। डिस्कवर किसने किया था ब्लड ग्रुप्स को, लैंडस्टीनर ने किया था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने डिस्कवर किया था, लैंडस्टीनर ने किया था। और जो R H R H negative और आर एच पॉजिटिव का ब्लड होता है वो भी किसने डिस्कवर किया था, वो भी लैंडस्टीनर ने डिस्कवर किया था, ठीक है। तो हमारे पास कितने तरह के ब्लड होते हैं, हमारे पास चार तरह के ब्लड है, ए बी, ए बी और ओ। जो ब्लड है ना वो किस किस बेस पे ब्लड को नाम दिया गया है कि वो ए ब्लड ग्रुप है, बी ब्लड ग्रुप है, सी ब्लड ग्रुप है, सी नहीं होता sorry, A B blood group है, ओ ब्लड ग्रुप है। जो आर बी सी होता है ना उसके सरफेस के ऊपर ना कुछ एंटीजन्स प्रेजेंट होते हैं, इन एंटीजन्स के बेस पे ही हम उन्हें ब्लड ग्रुप का नाम देते हैं। जैसे अगर हमारे किसी पेशेंट की, किसी इंडिविजुअल की आरबीसी के ऊपर ए टाइप के एंटीजन्स हैं, ठीक है, तो उसका ब्लड ग्रुप होगा ए। अगर उसकी बॉडी में बी टाइप का एंटीजन है तो ब्लड ग्रुप होगा बी। अगर उसकी बॉडी में दोनों एंटीजन प्रेजेंट है तो वो ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए बी। और अगर उसकी बॉडी में एक भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है उसकी आरबीसी के ऊपर, उसकी आरबीसी के ऊपर एक भी एंटीजन नहीं है तो वो हमारा ब्लड ग्रुप हो जाएगा ओ, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है, जो एंटीजन प्रेजेंट होते हैं ना आरबीसी के अंदर, सेम एंटीबॉडी नहीं होती ब्लड में, उससे अपोजिट एंटीबॉडी होती है। अगर किसी की ब्लड के आरबीसी पे ए एंटीजन है तो उसका ब्लड ग्रुप हो जाएगा हमारे पास ए, ठीक है। लेकिन उसके जो ब्लड में जो एंटीबॉडीज होंगी ना वो होंगी बी की। सेम जो बी ब्लड ग्रुप होता है, बी ब्लड ग्रुप में क्या होता है कि अगर एंटीजन है बी का, ठीक है, तो वो ब्लड ग्रुप होगा बी और उसके पास जो एंटीबॉडी होंगी वो होंगी ए, ए की, ठीक है। ए बी की बात अगर हम करें तो उसमें दोनों एंटीजन होंगे ए और बी, ये ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए बी और जो इसमें एंटीबॉडी होंगी वो एक भी नहीं होंगी, नील होंगी। ओ की बात करें तो ओ में एक भी एंटीजन नहीं होता, ठीक है, जीरो एंटीजन होगा तो वो हो जाएगा ओ ब्लड ग्रुप। और जो एंटीबॉडी होती है ऐसे इंडिविजुअल्स में वो ए और बी दोनों तरह की एंटीबॉडीज़ होती हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं आर एच फैक्टर की। आर एच फैक्टर को भी किसने डिस्कवर किया था? ये लैंडस्टीनर ने डिस्कवर किया था। इसको आर एच फैक्टर क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये सबसे फर्स्टली जो डिस्कवर किया गया था वो रीजस मंकी के अंदर किया गया था, ठीक है। तो रीजस मंकी के नाम पे जो इसका हम ये जो वर्ड है आर एच मान के चलते हैं। आर एच फैक्टर क्या है? जो आरबीसी होता है ना, किसी किसी जो इंडिविजुअल्स होते हैं ना उनके अंदर आरबीसी पे normal A B A B के अलावा कुछ एक्स्ट्रा एंटीजन्स भी होते हैं, ठीक है। उन एंटीजन्स को हम क्या बोलते हैं? आर एच एंटीजन बोलते हैं। और कुछ के ब्लड में नहीं होते, तो जिनमें वो होते हैं हम उन्हें आर एच पॉजिटिव ब्लड बोलते हैं और जिनमें नहीं होते उन्हें हम आर एच नेगेटिव ब्लड बोलते हैं। ओके, गॉट it. जो आर एच नेगेटिव ब्लड होता है ना, आर एच नेगेटिव ब्लड के अंदर कोई भी आर एच एंटीबॉडी नहीं होती है। क्या नहीं होती है? आर एच एंटीबॉडी नहीं होती है। सेम ये जो एंटीबॉडी है किसी भी आर एच नेगेटिव ब्लड के अंदर, वो कब आती है? जब कोई आर एच पॉजिटिव ब्लड जो है वो आर एच नेगेटिव के अंदर या तो ट्रांसफ्यूज़ किया जाता है या फिर कोई आर एच नेगेटिव मदर एक R H positive foetus carry करती है अपने अंदर, तो वही आर एच पॉजिटिव की जो एंटीबॉडी है वो आर एच नेगेटिव के अंदर बनने लग जाती हैं, ठीक है। क्योंकि जो आर एच नेगेटिव ब्लड है ना वो आर एच पॉजिटिव को एज अ फॉरेन बॉडी समझता है, और अगर in case R H positive और आर एच नेगेटिव मिल जाते हैं तो वहाँ पे एग्लूटिनेशन हो जाएगा, क्लम्पिंग हो जाती है। इसलिए आपने पढ़ा होगा जो mothers R H negative blood carry करती हैं उनके बेबी में बहुत चांसेस होते हैं आर एच पॉजिटिव ब्लड होने के। अगर उनका हस्बैंड का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है तो ऐसी फीमेल्स में हम क्या करते हैं, आफ्टर डिलीवरी डिलीवरी के सेवेंटी टू आवर्स के अंदर हमें क्या देना होता है, हमें एंटी डी देना होता है, ठीक है। एंटी डी क्या करता है, एंटी डी वो एंटीबॉडीज़ को डिस्ट्रॉय कर देता है जो आर एच पॉजिटिव एंटीजन की वजह से आर एच नेगेटिव मदर में बन गई हैं। क्योंकि जो एंटी डी होता है, जो एंटीबॉडीज़ होती है ना, उनमें मेमोरी बहुत अच्छी होती है। क्योंकि अगर ये वुमेन, अगर हम इसे एंटी डी नहीं देंगे तो when it gets next time pregnant तो इसके अंदर एंटीबॉडी होंगे, और अगर वो फीटस फिर से आर एच पॉजिटिव वाला होगा तो ये एंटीबॉडी क्या होगा, वक्त से पहले ही बनना शुरू कर जाएगी और ये आई जी जी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। आपको ये पता है कि कौन सी एंटीबॉडी पहले बनती है? सबसे पहले जो होती है रिसेंट इन्फेक्शन जब होते हैं नॉर्मली तो क्या बनता है, आई जी एम बनता है, ठीक है। जैसे फर्स्ट प्रेगनेंसी हुई तो उसमें आई जी एम बना, लेकिन जब नेक्स्ट प्रेगनेंसी होती है तो लेटर ऑन वो आई जी जी में कन्वर्ट हो जाता है। जो आई जी जी है वो life long as a memory रहती है, ठीक है। तो जब आई जी जी बनेगा नेक्स्ट प्रेगनेंसी में आपने देखा कि उसमें क्या बन गया, आई जी जी बनना शुरू हो गया, और जो आई जी जी है ना ये प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाता है। तो जब ये एंटीबॉडीज़ प्लेसेंटा को क्रॉस करने लग जाएंगी तो ये आर एच पॉजिटिव का फीटस है ना उसके ब्लड में क्लम्पिंग करने लग जाएंगी, और जो आर एच पॉजिटिव बेबी है ना वो फीटल डेथ हो सकती है या फिर एरिथ्रो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस हो जाता है, ठीक है। ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है। क्या हो जाता है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस हो जाता है, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है। इसी के बेस पे हमें जो इम्पोर्टेंट क्या है, ट्रांसफ्यूज़न के टाइम पे ध्यान रखना होता है कि क्या होना चाहिए। क्रॉस मैचिंग इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट का ब्लड ग्रुप कौन सा है और जो हम उसे ट्रांसफ्यूज़ कर रहे हैं वो ब्लड ग्रुप कौन सा है, कौन सा ब्लड ग्रुप कौन से ब्लड से ब्लड ले सकता है, ठीक है। दूसरा हमें उसका आर एच पॉजिटिव और नेगेटिव स्टेटस पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो आर एच नेगेटिव ब्लड है ना उसे हम किसी में भी ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं, मतलब आर एच पॉजिटिव में भी ट्रांसफ्यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आर एच पॉजिटिव वाले ब्लड को हम आर एच नेगेटिव पेशेंट में कभी ट्रांसफ्यूज़ नहीं कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम हीमोस्टेसिस की बात करते हैं। हीमोस्टेसिस जो होता है ना वो प्रोसेस है जिसमें हम ब्लड लॉस जो होता है उसको, उसके रोकने के प्रोसेस को या उसके रुकने के प्रोसेस को हम हीमोस्टेसिस बोलते हैं। इसके बेस पर होता है ये ब्लड की क्लॉटिंग मैकेनिज्म की वजह से होता है। फर्स्टली क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, वैसो कंस्ट्रक्शन हो जाता है कि ये एक ब्लड वेसल है, यहाँ पे हमारी क्या हो गई, इंजरी हो गई, इंजरी से क्या हुआ, ब्लड लॉस होने लग गया। तो सबसे क्या पहले क्या होगा, हमारी जो ब्लड वेसल है वो कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाएगी, ठीक है, ब्लड वेसल कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाएगी। दूसरा हमारे पास क्या होगा, एग्रीगेशन ऑफ प्लेटलेट्स हो जाता है, प्लेटलेट्स इस जगह पे आने लग जाएंगे, ठीक है, प्लेटलेट्स यहाँ पर आएंगे और जो ये है एडहियर करेंगे डैमेज ब्लड वेसल से और एक प्लाक बना लेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हमारा शुरू होगा कोगुलेशन। जो इसमें क्या होता है, देखो सबसे पहले जब कोगुलेशन स्टार्ट होता है, ठीक है, मैंने आपको बता दिया ये हमारी ब्लड वेसल है, ये ब्लड वेसल थी, इसमें हमारा यहाँ पे इंजरी हो गई, ब्लड लॉस हो रहा था, सबसे पहले वैसो कंस्ट्रक्शन हो गया, फिर प्लेटलेट्स हमारे यहाँ पर आ गए, जब क्लॉटिंग स्टार्ट हो रही होती है ना तो एक एग्जांपल देती हूँ आपको, जो हमारे क्लॉटिंग फैक्टर है ना वो सो रहे होते हैं, ठीक है। क्लॉटिंग फैक्टर्स हमारे कितने होते हैं, थर्टीन क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं हमारे पास। तो ये सो रहे होते हैं, तो जो ब्लड है वो इनसे हेल्प मांगता है कि यार क्या कहते हैं ब्लीडिंग हो रही है और तुम आ जाओ। तो ये क्या करते हैं, ये कहते हैं कि अभी तो सो के उठे हैं, चलो एक काम करते हैं मुँह धो के आ जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, प्लेटलेट्स को बोलते हैं कि तू पहले चला जा, हम तेरे पीछे अभी मुँह धो के आ रहे हैं। तो प्लेटलेट सबसे पहले आ जाती है, ठीक है, वो एक एग्लूटिनेशन बना लेती है, फिर क्लम्प बना लेती है। उसके बाद हमारे कोगुलेटिंग फैक्टर्स आते हैं, ठीक है। हमारे पास दो कोगुले, हमारे पास दो क्लॉटिंग मैकेनिज्म होती हैं, एक एक्सटेंसिव होती है और एक हमारे पास इंट्रिंसिक होती है। कि देखिए सबसे पहले क्या हुआ, हमारे पास एक इंजरी हुई, इंजरी में क्या हुआ, सेल डैमेज हो गया। सबसे पहले प्लेटलेट का प्लैक बना, प्लेटलेट सबसे पहले वहाँ पे आके इकट्ठे होने लगे, उन्होंने प्लाक बना दिया। अब क्या होगा, इसके बाद जो हमारे क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं, हमारे क्लॉटिंग फैक्टर्स आने लग गए हैं। उसमें हमारा क्या है, क्लॉटिंग फैक्टर में सबसे पहले जो प्रोथ्रोम्बिन होता है हमारा, प्रोथ्रोम्बिन है वो प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर की प्रेजेंस में, और जहाँ पे कैल्शियम है ना वो एज ए कैटलिस्ट काम करता है, ठीक है। इन दोनों की प्रेजेंस में प्रोथ्रोम्बिन हमारा कन्वर्ट हो जाता है थ्रोम्बिन में, और थ्रोम्बिन फिर एज ए कैटलिस्ट काम करता है फिब्रिनोजन के लिए। फिब्रिनोजन हमारा जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, फिब्रिनोजन हमारा फिब्रिन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। फिब्रिनोजन किसमें कन्वर्ट हुआ, फिब्रिन में। जो फिब्रिन है हमारा वो, वो क्या है, वो अनसॉल्युबल प्रोटीन होता है। तो ये क्या करता है, एक अलग से प्लग बना लेता है, मैश टाइप का स्ट्रक्चर बना लेता है, मैश टाइप का स्ट्रक्चर बना लेता है, जैसे ये विजिबल है यहाँ पे हमारी जो इंजरी वाला एरिया होता है, तो ये जो ब्लीडिंग है हमारी वो रुक जाती है। तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, हीमोस्टेसिस बोलते हैं। अब हम हार्ट पे मूव कर जाते हैं। ह्यूमन हार्ट जो है उस पर हमारा ब्लड जो है ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। ह्यूमन हार्ट में हमारे पास क्या है, सबसे पहले सबसे पहले क्या आते हैं, लेयर्स आते हैं। हमारे पास तीन लेयर्स होते हैं ह्यूमन हार्ट की, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम। जो पेरिकार्डियम है वो प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, आउटर मोस्ट लेयर है, ये दो में डिवाइड होती है, एक पेराइटल और एक विसरल, ठीक है। इसमें एक प्रोटेक्टिव फ्लूइड भरा हुआ होता है, प्रोटेक्टिव सैक होता है, एक लुब्रिकेटिंग फ्लूइड होता है जो फ्रिक्शन से रोकता है, उसको हम क्या बोलते हैं, पेरिकार्डियल फ्लूइड बोलते हैं, ठीक है, पेरिकार्डियल फ्लूइड। दूसरा जो हमारे पास है वो है हमारे पास मायोकार्डियम, ये कार्डियक मसल सेल्स का होता है, ठीक है। ये इसमें रिदमिक कॉन्ट्रैक्शंस आते हैं, रिलैक्सेशंस होता है, जिसमें सिस्टोल और डायस्टोल पंप होता है और ये ब्लड को सप्लाई करता है to the systemic and pulmonary circulations. Endometrium हमारा एंडोथेलियल लाइनिंग होता है जो इनरमोस्ट है, ये हमारे चैम्बर्स और वॉल्व को कवर करता है, तो ये हमारी लाइनिंग है। इसके बाद हम बात करते हैं चैम्बर्स की। तो ह्यूमन हार्ट के अंदर क्या होता है, चार चैम्बर्स होते हैं। रेड पेन से शायद आपको विजिबल नहीं होगा, एक मिनट। चार चैम्बर्स होते हैं हमारे पास। तो फर्स्ट हमारे पास जो चैम्बर है, ये वाला चैम्बर, ठीक है, ये चैम्बर, ये हमारा कौन सा है, ये हमारा राइट एट्रियम है। और जो इस साइड का चैम्बर है वो हमारा लेफ्ट एट्रियम है। नीचे चैम्बर होता है वो राइट वेंट्रिकल है और इस तरफ का जो चैम्बर है वो लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है। तो जो हमारा राइट वेंट्रिकल होता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेता है। डीऑक्सीजनेटेड का मतलब है सी ओ टू वाला ब्लड लेता है। कहाँ से लेता है, बॉडी से लेता है। किसके थ्रू, सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा के थ्रू, ठीक है। और जो हमारा लेफ्ट साइड का हार्ट है वो हमारा ऑक्सीजन वाला ब्लड लेता है ऑक्सीजन वाला ब्लड लेता है, कहाँ से लेता है ये? पल्मोनरी वेन्स जो होती हैं, लेफ्ट और राइट पल्मोनरी वेन्स होती हैं, उनसे लेता है फ्रॉम लंग्स, ठीक है, ये लंग्स से लेगा। अब जो ब्लड है हमारे पास, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो हमारा किसमें आएगा? राइट एट्रियम में आएगा। राइट एट्रियम से वो राइट वेंट्रिकल में मूव करेगा। एट द सेम टाइम जो हमारा ऑक्सीजन वाला ब्लड है, ठीक है, जो ऑक्सीजन वाला ब्लड है वो हमारा पल्मोनरी वेन्स के थ्रू किसमें जाएगा? लेफ्ट एट्रियम में जाएगा। और लेफ्ट एट्रियम से वो कहाँ पे मूव करेगा? लेफ्ट वेंट्रिकल में मूव करेगा। जो एट्रियम और वेंट्रिकल्स होते हैं ना, उन दोनों के बीच में कुछ वॉल्व होते हैं, ठीक है, इस जगह पर कहाँ पे होते हैं? इस जगह पे कुछ वॉल्व्स होते हैं, ठीक है। इन वॉल्व्स को हम क्या बोलते हैं? इन वॉल्व्स को हम एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स होते हैं, जो इसमें कौन से होते हैं? हमारे पास बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व होते हैं। जो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में होता है ना, मतलब ये वाला वॉल्व, उसको हम बोलते हैं बाइकस्पिड वॉल्व या फिर मिट्रल वॉल्व। और जो हमारे पास लेफ्ट राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में वॉल्व होता है, जो कि ये वाला है, इसको हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। इसको ऐसे नाम क्यों दिए हैं? क्योंकि इसमें जो वॉल्व का स्ट्रक्चर होता है ना, ट्राइकस्पिड में थ्री वॉल्व्स होते हैं और बाइकस्पिड में क्या होता है? दो वॉल्व होते हैं। इसके अलावा हमारे पास जो वॉल्व होते हैं, अब हमारा जो ब्लड है वो हमारा कहाँ पर आ गया? वो हमारा इधर आ गया राइट वेंट्रिकल के अंदर। राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ मूव करता है? ये पल्मोनरी आर्टरीज होती हैं, उनके थ्रू लंग्स में चला जाता है, ठीक है। लंग्स से अगेन प्योरीफाई होकर वो पल्मोनरी वेन्स के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आता है, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है। और यहाँ से जो ब्लड है वो एओर्टा के थ्रू, ये एओर्टा है, दिस इज ग्रेट एओर्टा, इसके थ्रू वो हमारी पूरी सिस्टमिक सर्कुलेशन में मूव कर जाता है, ठीक है। अब जो इसके अलावा जो मैंने आपको दो वॉल्व बता दिए, इनके अलावा भी वॉल्व होते हैं, वो होते हैं हमारे पास सेमिल्यूनर वॉल्व्स होते हैं, जो हमारे किस में प्रेजेंट होते हैं? आयोटा में प्रेजेंट होते हैं और हमारी पल्मोनरी आर्टरीज में प्रेजेंट होते हैं। जो पल्मोनरी आर्टरीज के अंदर वॉल्व होता है उसको हम पल्मोनिक वॉल्व बोलते हैं, ठीक है। आयोटा के अंदर जो होता है उसको आयोटिक वॉल्व बोलते हैं, ठीक है। I use different colour, this one is, ठीक है, pulmonic valve and this one is aortic valve, ठीक है। तो जब हमारा ब्लड राइट वेंट्रिकल से सेमिल्यूनर वॉल्व में एंटर करता है और इधर से हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा के अंदर एंटर करता है, तो इस टाइम पे जो हमारे ये, जो हमारे बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व्स थे वो अपने आप क्लोज हो जाते हैं। तो ये क्या करते हैं? बैक फ्लो को रोकते हैं। जब हमारा वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना इस साइड से, जब हमारे वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और ब्लड हमारा ऊपर मूव करता है, तो ये बैक फ्लो को रोकते हैं और हमारा ब्लड जो है वो एक ही डायरेक्शन में मूव करता है, ठीक है। ये हमारी एनाटमी हो गई है यहाँ पे, इतना मैंने बता दिया। अब नेक्स्ट हम क्या बात करेंगे? साउंड्स के ऊपर बात करेंगे। हमारे हार्ट में जो साउंड्स होते हैं एस वन एस वन, वो कैसे आते हैं? तो जब भी हमारे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स क्लोज होते हैं, ठीक है, किस, किस टाइम पे क्लोज होंगे वो? एओर्टिक सिस्टोल के टाइम पे, ठीक है? एट्रियल सिस्टोल के टाइम पे क्लोज होते हैं तो उस टाइम पे हमें जो साउंड सुनाई देता है वो होता है एस वन, ठीक है? देन नेक्स्ट हमारे पास जो साउंड होता है एस टू, वो हमारा कब होता है? वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, एट्रियल डायस्टोल होता है, तो हमारे एट्रियोवेंट्रिकुलर जो एट्रियोवेंट्रिकुलर जो वॉल्व है वो क्लोज हो जाते हैं। कौन से वॉल्व ओपन हो जाते हैं? हमारे सेमिलुनर वॉल्व ओपन हो जाते हैं। तो इसको, इस पे जो साउंड आता है उसको हम बोलते हैं एस टू। ये हमारे हार्ट साउंड्स होते हैं जिसके बेस पे हमारा ईसीजी आता है, ठीक है। तो ये सब मैंने आपको समझा दिया। चैम्बर्स मैंने आपको बता दिया, चार होते हैं, right atrium, right ventricle, left atrium और लेफ्ट वेंट्रिकल। अंदर का आपको खुद ही पढ़ना है। वॉल्व मैंने बता दिया, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स होते हैं, सेमिलुनर वॉल्व्स होते हैं, साउंड्स मैंने बता दिया, एस वन एस टू क्या होता है, बाइकस्पिड वॉल्व कौन सा है, ट्राइकस्पिड वॉल्व कौन से है, पल्मोनिक वॉल्व कौन सा है और एओर्टिक वॉल्व कौन सा है, ये आप पढ़ लेना। एक क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जाता है वो है एपिकल पल्स कहाँ पे फील होती है। एपिकल पल्स मिट्रल वॉल्व के ऊपर फील होती है। ये कहाँ लोकेटेड होती है? At the fifth intercostal space near left mid clavicular line, ठीक है। ये स्टार मार्क है, इसको मार्क कर लेना, बाकी ये तीन इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। कोरोनरी सर्कुलेशन की बात करते हैं, ब्लड सप्लाई टू मायोमेट्रियम। इसमें हमारा क्या होता है, जो आयोटा होता है ना, आयोटा से हमारी जो कोरोनरी सर्कुलेशन स्टार्ट होती है, इसमें हमारा क्या होता है, दो भागों में डिवाइड होता है। एक हमारा एल सी ए होता है, एक हमारा आर सी ए होता है। R C is left coronary artery, L C is left coronary artery and R C is right coronary artery. जो एल सी ए है हमारी वो फर्दर डिवाइड कर जाती है सर्कमफ्लेक्स आर्टरी में और एल ए डी ए, ठीक है। ये क्या है, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी में, और दूसरा हमारा किसमें, सर्कमफ्लेक्स आर्टरी में डिवाइड कर जाती है। और आर सी जो है हमारा वो मार्जिनल आर्टरी में और राइट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी में डिवाइड कर जाती है। जो हमारा आ, ये है लेफ्ट साइड, ये हमारे किसको आ, करते हैं, left side of the heart को एंड इंफीरियर पार्ट को, ठीक है, सप्लाई करते हैं वेंट्रिकल वेंट्रिकल्स का। और जो हमारा राइट आर सी ए होता है वो हमारा right side of the right side of the heart को करता है, प्लस थोड़ा सा सेप्टम और पोस्टीरियर पार्ट जो होता है वेंट्रिकल्स का उसको सप्लाई करता है, ठीक है। तो आप चार्ट ढंग से बना लेना। एक ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे दिखी, ग्रेटेस्ट फ्लो ऑफ ब्लड जो होता है मायोकार्डियम वो कब होता है? ये हार्ट, ये तब होता है जब हार्ट रिलैक्स कर रहा होता है, दैट मीन्स डायस्टोल के टाइम पे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। एक बार मैंने एक चीज़ के ऊपर भी क्वेश्चन देखा था, कोलेटरल सर्कुलेशन के ऊपर। कोलेटरल सर्कुलेशन क्या होता है? नॉर्मली जो हमारी ब्लड वेसल होती है वो किसी भी चीज़ को ऐसे सप्लाई कर रही होती है, ठीक है। कोलेटरल सर्कुलेशन होता है उस नॉर्मल पाथवे से कोई और पाथवे जनरेट हो जाना, ठीक है, उसके अलावा। तो ये कोलेटरल सर्कुलेशन जो होता है ना वो विद टाइम डेवलप होता है, स्लोली धीरे धीरे धीरे। जो ओल्डर पीपल्स होते हैं ना हमारे, उनके अंदर ये क्या होता है, कोलेटरल सर्कुलेशन प्रेजेंट होती है। इसीलिए जो यंग जनरेशन होती है ना उसके अंदर कोलेटरल सर्कुलेशन नहीं होती। तो जो यंग जनरेशन होती है ना वो नॉर्मली हार्ट अटैक को हार्ट अटैक को सर्वाइव नहीं कर पाते, ठीक है। अगर जैसे अगर यहाँ पे कभी ब्लॉकेज हो जाता है या यहाँ पे कभी ब्लॉकेज हो जाते हैं तो हमारे पास ये पाथवे मौजूद है जिससे ब्लड जो है वो हार्ट के मसल्स को मिल जाएगा। लेकिन जो ओल्डर पीपल होते हैं उनके अंदर कोलेटरल सर्कुलेशन होती है तो वो हार्ट के एक दो हार्ट अटैक में क्या है, एक दो चांसेस सर्वाइव कर लेते हैं, इसी की वजह से। मैंने मिटा दिया, अब इसे आराम से पढ़ लेना पॉज करके, ठीक है। मैं लिखती हूँ तो आपको समझ नहीं आता हूँ। Next conduction system of heart की बात करते हैं। कंडक्शन सिस्टम कैसे होता है? हमारा जो एट्रियम होता है ना उसके पास एक बंडल ऑफ मसल्स या फिर बंडल ऑफ न्यूरॉन्स होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एसए नोड बोलते हैं, ठीक है। क्या है ये? एसए नोड होता है। इसके पास सेल्फ एक्साइटिंग पावर होती है, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, पेस मेकर ऑफ हार्ट बोलते हैं, ठीक है। ये कहाँ पे सिचुएटेड होता है? ये राइट साइड में सिचुएटेड होता है, राइट साइड में इन द राइट एट्रियम में। और ये कितने पल्सेस जनरेट करता है? ये सिक्सटी टू हंड्रेड की रेट से पल्सेस जनरेट करता है। रिलैक्सेशन होता है और कंट्रैक्शंस होता है इसी की वजह से। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है वो है एवी नोड होता है। एवी नोड कहाँ पे होता है? At the base of the right atrium near the atrio near the atrial septum, ठीक है, वहाँ पे प्रेजेंट होता है। एसए नोड से जो पल्सेस जनरेट होती हैं वो कौन आ, कौन गेन करता है? एवी नोड गेन करता है। दूसरा कलर दिखाती हूँ मैं आपको। एवी नोड गेन करता है, ठीक है। एवी नोड के बाद हमारे पास नेक्स्ट क्या होता है? बंडल ऑफ हिस होता है, ठीक है। क्या होता है? बंडल ऑफ हिस होता है। ये बंडल ऑफ हिस है। यहाँ से एवी नोड से ये इम्पल्सिस को लेके जो वेंट्रिकुलर सेप्टम है उसमें लेके जाते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या होता है? पुरकिंजे फाइबर्स होते हैं। पुरकिंजे फाइबर्स जो है हमारे पास वो यहाँ पे हैं, वेंट्रिकुलर वॉल्व्स के अंदर पुरकिंजे फाइबर्स हैं, जो जो कॉन्ट्रैक्शंस है उसको थ्रू द वेंट्रिकल्स लेके जाते हैं, जिसकी वजह से वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो ये हमारा कंडक्शन सिस्टम था, ठीक है। तो यही मैंने बताया, ऐसे नोड होता है जो राइट एट्रियल वॉल में होता है, सिक्सटी टू हंड्रेड का पल्स होता है, पेस मेकर ऑफ द हार्ट बोला जाता है, स्टार मार्क है। एवी नोड होता है at the base of the right atrium है, फोर्टी टू सिक्सटी के पल्स जनरेट करता है अगर एसए नोड नॉन फंक्शनल है। बंडल ऑफ हिस होता है, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम में होता है, बाइफर्केट कर जाता है राइट और लेफ्ट बंडल्स में। देन पुरकिंजे फाइबर्स होता है, ये एक्सटेंड करता है राइट और लेफ्ट ब्रांचेस में, जो स्प्रेड करते हैं इलेक्ट्रिकल इंपल्स को throughout the ventricles. Cardiac output क्या होता है हमारे पास? कार्डियक आउटपुट जो होता है वो heart rate into stroke volume होता है। हार्ट रेट जो नॉर्मली कितनी होती है? सेवेंटी टू होती है, और जो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है वो एक बार के कॉन्ट्रैक्शन से जितना ब्लड इजेक्ट होता है हमारी बॉडी में उसको हम स्ट्रोक वॉल्यूम होता है। ये कितना होता है? सेवेंटी एम एल होता है। इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ऑलमोस्ट हमारे पास कितना आता है? फाइव लीटर्स ब्लड हमारी बॉडी एक बार में सर्कुलेट करती है। हार्ट रेट की बात करते हैं, हार्ट रेट क्या होता है? कार्डियक कॉन्ट्रैक्शन पर मिनट होते हैं, ठीक है। ये इंक्रीज हो जाते हैं बाय सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और डिक्रीज हो जाते हैं by parasympathetic nervous system. Sixty to hundred normal होता है, अगर हंड्रेड सिक्सटी से कम हो जाता है उस टर्म को हम बोलते हैं ब्रेडिकार्डिया, और जो सिक्सटी से हंड्रेड से अबव हो जाता है उसको हम बोलते हैं टेकिकार्डिया। ब्लड वेसल्स की बात करते हैं, हमारे पास तीन तरह के ब्लड वेसल्स होते हैं, आर्टरीज होती हैं, वेन्स होते हैं, कैपिलरीज होती हैं। जो आर्टरीज होती हैं ना वो ब्लड को कैरी करते हैं away from the heart except pulmonary arteries, क्योंकि ये ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करते हैं टुवर्ड्स द हार्ट. ये ब्रांच करते हैं स्मॉलर एंड स्मॉलर आर्टरियोल्स में और फाइनली किसमें, माइक्रोस्कोपिक कैपिलरीज में। इनका जो फॉर्मेशन होता है ना उसमें लाइनिंग कौन कौन सी होती है, तीन लाइनिंग्स होती हैं, ट्यूनिका इंटिमा होती है, ट्यूनिका मीडिया होती है और ट्यूनिका एडवेंटिशिया या एक्सटर्ना होता है। अगर मैं जल्दी जल्दी आपको पढ़ा रही हूँ तो आप पॉज करके भी उसको पढ़ सकते हो आराम से, ठीक है। पल्स की बात करते हैं, हमारे पास जो पेरिफेरल पल्स फील होती है ना वो आर्टरी की वजह से फील होती है, जो आर्टरी लाई करती है near surface of the skin. कौन कौन से हमारे पास पल्सेज हैं, एक रेडियल पल्स है जो रिस्ट पर होती है, कैरोटिड है जो along anterior edge of sternocleidomastoid muscles होती है, ये भी क्वेश्चन आता है, स्टमक लगा लेना। At the lower level of thyroid cartilage जो ब्रेकियल है वो हमारी at the band of elbow में फील होती है, और जो फिमोरल है हमारी वो ग्रॉइन में है, पॉप्लिटियल हमारी बिहाइंड द नी होती है, पोस्टीरियर टिबियल जो है वो बिहाइंड मीडियल मेलोसिस होती है, और जो डॉर्सलिस पीडस है वो हमारे एंटीरियर सरफेस ऑफ फुट पे फील होती है, just below the bend of the ankle, ठीक है।
You can see by this diagram. First हमारे पास कौन सी है, कैरोटिड पल्स है। दूसरी हमारे पास कौन सी है, ये ब्रेकियल पल्स है। ये वाली हमारी कौन सी है, ये हमारी रेडियल पल्स है। इसके बाद आ जाओ, ये हमारी कौन सी फेमोरल पल्स है जो ग्रॉइन में फील हो रही है। ये वाली जो हमारी बिहाइंड द नी है ये पॉप्लिटल पल्स है। ये वाली हमारी डॉर्सलिस पीडस पल्स है, ठीक है, जो फुट पे फील हो रहा है। ये वाला एक बार क्वेश्चन आया था, सॉरी सॉरी सॉरी। और जो ये वाली लास्ट है हमारे पास वो पोस्टीरियर टिबियल पल्स है, ठीक है। तो ये हमारी पल्सेज हैं। वेन्स की बात करते हैं, वेन्स कैरी करता है ब्लड को towards the heart except pulmonary veins, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर आते हैं, ब्रांच करते हैं वेनुअल्स, वेनुअल्स में। वेन्स जो क्रैनियल कैविटी के अंदर होती है ना ड्यूरोमीटर में, उनको हम साइनसेस बोलते हैं, ठीक है। सेम थ्री कोट्स होते हैं आर्टरीज की तरह, लेकिन थिनर होते हैं और फ्यूअर इलास्टिक और फाइबर मसल्स होती हैं, इसीलिए जो हमारी वेन्स होते हैं ना वो कोलैप्स हो जाते हैं कट करने पर, ठीक है। जो मोर देन टू एम एम की, जो more than two M M की वेन्स होती है ना, उनमें वॉल्व्स होते हैं जो बैकवर्ड फ्लो को रोकते हैं। स्पेशली हमारे जो लेग्स होती है ना, वहाँ पर जो वेन्स हैं उसमें वॉल्व होते हैं, इसीलिए उसमें बैकवर्ड फ्लो, जैसे हमारा जो ब्लड है ना वो ऊपर की तरफ मूव करता है, नीचे ग्रेविटी के थ्रू नीचे की तरफ मूव नहीं कर पाता उन वॉल्व्स की वजह से ही। कैपिलरीज के अंदर सिर्फ सिंगल लाइनिंग होती है, इंटीमा होती है, इसीलिए ये एक सिंगल सेल की तरह काम करती है, डिफ्यूज़न ऑफ गैसेज और मॉलिक्यूल्स करती है इन एंड आउट, ठीक है। इसी के साथ मैं अपना Cardiovascular system पार्ट वन ख़त्म करती हूँ। आगे के लिए, आगे पढ़ने के लिए देखते रहिए, मतलब देखते रहिए नहीं, देखिएगा, मैं पार्ट टू लेकर आऊँगी, उसमें हम आगे का डिस्कस करेंगे। तो यहीं पे ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, ध्यान रखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।